दोस्तों, अगर आप railway exam, NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सॉल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए रेलवे एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, Online Study Point subscriber के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 26 मार्च और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसे ही मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ मिलता रहे। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, नीति आयोग ने मार्च 2019 में एक दिवसीय फिनटेक कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ किया है? तो किया है दोस्तों नई दिल्ली में, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। मैं आपको बता दूं दोस्तों 25 मार्च 2019 को नीति आयोग ने डॉक्टर अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय केंद्र नई दिल्ली में एक दिवसीय फिनटेक कॉन्क्लेव का आयोजन किया है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? भारत के फिनटेक क्षेत्र में बढ़ती ऊंचाइयों को आकार देना और भविष्य की रणनीति एवं नीतिगत प्रयासों के लिए योजना बनाना है। देखिए दोस्तों, इसमें H D F C bank, I C I C I bank, S B I card, Tata capital और फिनटेक सहित प्रमुख वित्तीय संस्थानों को 300 से अधिक प्रतिनिधियों ने मेजबानी की गई है इसमें। तो आप याद रखेंगे, नीति आयोग ने मार्च 2019 में एक दिवसीय फिनटेक कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ किया है? नई नई दिल्ली में, ठीक है, ऑप्शन ए। अब दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है नीति आयोग की, तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म जान लीजिए, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसका फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India. क्या है full form? National institution for transforming India, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 2015 में हुई थी, योजना आयोग के स्थान पर, ठीक है। तो आप याद रखेंगे। बात करें अगर इसके चेयरमैन कौन है, तो भारत का जो प्रधानमंत्री होता है वो नीति आयोग का चेयरमैन होते हैं, तो नरेंद्र मोदी जी हैं। और बात करें वाइस चेयरमैन की तो है राजीव कुमार जी और सीईओ हैं अमिताभ कांत, ठीक है। तो इतने फैक्ट आप नीति आयोग से रिलेटेड जरूर याद रखेंगे, या एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है। तो नीति आयोग ने मार्च 2019 में फिनटेक एक दिवसीय फिनटेक कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ किया? नई दिल्ली में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। मुंबई के जियो गार्डन में आयोजित चौंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री यानी बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है? तो मिला दोस्तों आलिया भट्ट को। देखिए दोस्तों चौंसठवें फिल्म फेयर पुरस्कार में तेईस मार्च को मुंबई के जियो गार्डन में आयोजित किया गया। और आपको बता दें इसमें कि राजी को सर्वश्रेष्ठ फिल्म और आलिया भट्ट को राजी के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है। देखिए बेस्ट फिल्म का अवार्ड इसमें किसको मिला है? अगर बात कर इसमें क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपसे कि फिल्म फेयर चौंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको मिला? तो राजी को मिला है, ठीक है, राजी को। और अगर बात करें हम बेस्ट एक्टर की तो राजी के लिए ही मिला है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार आलिया भट्ट को। और यहाँ पे अगर बात करें पद्मावत के लिए रणवीर सिंह को क्रिटिक्स सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता है। क्रिटिक्स सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार पद्मावत के लिए मिला रणवीर सिंह को। देखिए दोस्तों आपको बता दें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार यानी बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला है? तो मिला है रणबीर कपूर को संजू मूवी के लिए, ठीक है, याद रखेंगे, नोट कर लीजिए। सर्वश्रेष्ठ बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, रणबीर कपूर को मिला संजू मूवी के लिए। और अंधाधुन ने क्रिटिक्स बेस्ट फिल्म का पुरस्कार जीता है, ठीक है, अंधाधुन ने क्रिटिक्स बेस्ट फिल्म का पुरस्कार जीता है। तो इतने फैक्ट आप याद रखेंगे। मुंबई के जियो गार्डन में आयोजित चौंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री ने बेस्ट एक्ट्रेस का पुरस्कार किसको मिला है? आलिया भट्ट को फिल्म राजी के लिए। और सर्वश्रेष्ठ फिल्म यानी बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है राजी को, ठीक है। और अगर बात करें बेस्ट एक्टर की अवार्ड, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार तो मिला रणबीर कपूर को। क्रिटिक्स सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है पद्मावत के लिए रणवीर सिंह को, ठीक है। इतने फैक्ट आप जरूर याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देश ने मार्च 2019 में पाँच वर्ष के सैन्य शासन के बाद अपना पहला आम चुनाव घोषित किया, आयोजित किया है? तो आयोजित किया दोस्तों थाईलैंड ने, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों पाँच वर्ष के सैन्य शासन के बाद थाईलैंड ने अपना पहला आम चुनाव आयोजित किया है और सेना ने 2014 में तख्ता पलट से निर्वाचित सरकार को बाहर किया था। चुनाव में लगभग दोस्तों 51.4 मिलियन लोगों ने मतदान किया है और इस यह संसद के निचले सदन प्रतिनिधि में 500 सदस्यों की नियुक्ति भी करेगा, ठीक है। तो पाँच वर्ष बाद सैन्य शासन के बाद अपना पहला आम चुनाव थाईलैंड, थाईलैंड ने आयोजित किया। क्वेश्चन सिक्स दोस्तों हमारा, फिल्म फेयर अवार्ड 2019 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार कौन जीता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मेघना गुलजार, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों मेघना गुलजार ने आलिया भट्ट और विक्की कौशल द्वारा अभिनीत फिल्म अपनी फिल्म राजी के लिए फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला है, ठीक है। तो ये जो विक्की कौशल और आलिया भट्ट द्वारा जो बनी थी फिल्म अभिनीत, तो मेघना गुलजार को मिला है फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड राजी के लिए मेघना गुलजार को। आपको बता दें श्रेया घोषाल और अरिजीत सिंह ने क्रम से पद्मावत और राजी के लिए सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायक का पुरस्कार जीता है।
सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायक का पुरस्कार किसको मिला है? तो श्रेया घोषाल को मिला है पद्मावत के लिए और अरिजीत सिंह को मिला है राज़ी के लिए, ठीक है, पार्श्व गायक का पुरस्कार। चलिए तो इतना याद रखेंगे आप। फिल्म फेयर अवार्ड दो हज़ार उन्नीस में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक ने बेस्ट डायरेक्टर का पुरस्कार कौन जीता है? मेघना गुलजार। क्वेश्चन फिफ्थ है हमारा, जेट एयरवेज के वर्तमान सीईओ कौन है? जेट एयरवेज के वर्तमान CEO Vinay Dubey, option A correct हो जाएगा। देखो दोस्तों, जेट एयरवेज के संस्थापक और प्रमुख प्रमोटर नरेश गोयल और उनकी पत्नी अनीता गोयल बोर्ड से अलग हो गए हैं और उन्होंने लगभग 25 वर्ष पहले स्थापित एयरलाइन को छोड़ दिया और वर्तमान सीईओ विनय दुबे ने कंपनी के साथ बने रहकर जेट को मौजूदा संकट से बाहर निकालने और चलाने की उम्मीद की है, ठीक है। तो वर्तमान CEO Vinay Dubey option A correct हो जाएगा। क्वेश्चन फिफ्थ सिक्स है हमारा दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मार्च 2019 में बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष किसे चुना गया है? चुना गया दोस्तों के गोविंद राज को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखो दोस्तों, के गोविंद राज को सर्वसम्मति से इसकी वार्षिक आम सभा में पुनः बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष चुना गया है। और आपको बता दें कि चंद्रमुखी शर्मा को महासचिव के रूप में पुनः चुना गया और बी एफ आई ने नए विचारों और टूर्नामेंट का आयोजन का वादा किया है, ठीक है, यानी बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया ने। आपको बता दें दोस्तों, गोविंद राज ने बताया कि अगले तीन महीनों तक नई छः टीम का महिला लीग आयोजित की जाएगी। तो बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष किसे चुना गया? के गोविंद राज को, ऑप्शन सी। क्वेश्चन सेवन्थ है, सेवन्थ है दोस्तों, हंड्रेड यानी सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले बोस्निया और हर्जेगोविना के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो बने हैं एडिन दजेको, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, बोस्नियो और हर्जेगोविना के कप्तान एडिन दवेजो को शनिवार को शुरुआती यूरो 2020 क्वालिफायर में आर्मेनिया के खिलाफ सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले अपने देश के पहले खिलाड़ी बन गए और 33 वर्षीय खिलाड़ी को 100 नंबर वाली शर्ट और फूलों का गुलदस्ता भेंट किया गया। और दोस्तों, उन्होंने जून 2017 को बोस्नियो के साथ अपनी शुरुआत की थी और दजेको वर्तमान में इतालवी दिग्गज रोमा के लिए क्लब फुटबॉल खेलते हैं, ठीक है, रोमा के लिए क्लब फुटबॉल भी खेलते रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, ग्लोबल टीचर प्राइज 2019 किसने जीता है? ग्लोबल टीचर प्राइज 2019 जीता है पीटर तबीची ने, ऑप्शन बी, ठीक है। देखिए देखो, पीटर को दुनिया के सभी कोनों से आए शीर्ष दस फाइनलिस्टों में से चुना गया है और पीटर ने अपना जीवन दूसरों की मदद करने के लिए समर्पित कर दिया और वह अपने शिक्षण वेतन का 80 प्रतिशत स्थानीय समुदाय परियोजनाओं को देते हैं, जिसमें शिक्षा, स्थायी कृषि और शांति बनाए रखने शामिल है। ग्लोबल टीचर प्राइज दो हज़ार उन्नीस किसको मिला है? ये मिला है पीटर तबीची को, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों हमारा लास्ट वीडियो का आंसर। हमने क्वेश्चन पूछा था भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का नया निदेशक कौन बन गया है?
इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ए के मोहंती को, डॉक्टर ए के मोहंती का ऑप्शन भी करेक्ट था, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार का नया निदेशक डॉक्टर ए के मोहंती को बनाया गया है। और अगला क्वेश्चन फिर हम देख लेते हैं, आज का सवाल हमारा क्या है। मार्च 2019 में पहला इंडियन सुपर लीग फुटबॉल खिताब किसने जीता है? मार्च 2019 में पहला इंडियन सुपर लीग फुटबॉल किसने जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फटाफट इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। यदि आपने दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करके जरूर जाएँ, साथ में शेयर कर दें, ठीक है। और आप डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करंट अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें। आज की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे स्क्रीन में आएगा, जरूर देख लें, ठीक है। आज की वीडियो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।